नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल और खुशामदीद। Very very good evening to all of you people. This is your master teacher Harsh Priyam, जो कि आज बात करने आए हैं IAT एग्जामिनेशन के बारे में। और ये IAT एग्जामिनेशन के बारे में, अ, बहुत सारे बच्चों का बहुत सारा डिमांड आ रहा था कि सर इस IAT के बारे में बताइए, बहुत कम लोग जानते हैं। और इनफैक्ट एक काफ़ी सुनहरा अपॉर्चुनिटी है बच्चों के लिए, क्योंकि इस एग्जामिनेशन के थ्रू आप iiser में, आप IISc बैंगलोर में, ऐसे कोविटेड जगहों पे आप जाते हैं अपार्ट फ्रॉम JEE एग्जामिनेशन, आपके लिए IAT इसीलिए बहुत अच्छा ऑप्शन बनता है। इनफैक्ट सारे बच्चों को इसमें जाना, अ, इस एग्जामिनेशन को भरना चाहिए। तो चलिए आज जल्दी से इसके बारे में पूरा डिटेल बताता हूँ कि भाई इस IAT एग्जामिनेशन में तुम कैसे जा सकते हो। 2024 का पूरा का पूरा एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया बताऊंगा, एग्जामिनेशन का पैटर्न क्या है, कट ऑफ कैसा रहता है। तो चलिए शुरू करते हैं, बट उसके पहले जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अगर नहीं किया है तो, बिकॉज चैनल पे ऐसा बेहतरीन कंटेंट आपको मिलता रहेगा। और ये सारे इन्फॉर्मेशन आपके लिए जानना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अगर ये समय पर आपको नहीं मिलता है तो आपसे बहुत मेजर चूक हो जाएगी। क्योंकि कई बार हो सक-, होता है ना कि भाई तुमको ये इन्फॉर्मेशन मिला लेकिन मिला 5 दिन बाद डेट खत्म होने के, तो अब डेट खत्म होने के 5 दिन बाद मिलेगा तो फिर क्या ही फायदा मिल के भी। तो इससे बेहतर है कि आप चैनल सब्सक्राइब रखें ताकि सारा इन्फॉर्मेशन एकदम टाइम पर पहुंचे आपके पास, ठीक है। चलिए जी, तो IAT एग्जामिनेशन है क्या? Basically stands for IISER aptitude test. ये iiser के द्वारा ही लिया जाने वाला, कंडक्ट किया जाने वाला एग्जामिनेशन है, बट इसमें आप iiser में भी जा सकते हैं और iiser के साथ साथ आप इसमें IISc बैंगलोर में भी जा सकते हैं, Indian Institute of Science Bangalore. अब ये एडमिशन BS और MS ड्यूअल डिग्री में देता है, ध्यान रखिएगा। BS MS मतलब basically bachelor of science and master of science, इसको कहते हैं BS MS डिग्री। और इसके साथ साथ कुछ IISERs ऐसे होते हैं, कुछ इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ, अच्छा इन केस अगर कोई नहीं जानता कि iiser क्या है, तो IISER stands for Indian Institute of, Indian Institute of Science Education and Research. ये रिसर्च का सबसे प्रीमियर इंस्टीट्यूट है इंडिया में आफ्टर IISc बैंगलोर, और यह, ये पूरी तरह से सरकारी है। साथ ही साथ यहाँ पे पढ़ने के लिए बच्चों से पैसे लिए नहीं बल्कि पैसे दिए जाते हैं। जी हाँ, आप सही सुन रहे हैं। तो यहाँ पे पढ़ने के लिए फीस जो लगती है कुछ चालीस पचास हज़ार रुपये पर, अ, सेमेस्टर का जो फीस होता है, लेकिन उसके कंपैरिजन में सरकार आपको हर साल साठ हजार रुपये नहीं अस्सी हजार रुपये स्कॉलरशिप में देती है। अगर कोई भी बच्चा iiser में एडमिट होता है तो गवर्नमेंट उसको हर साल eighty thousand rupees as an scholarship देती है, बिना कोई एग्जाम लिए। ऐसा नहीं कि मेरिट पे देगी, मैंडेटरीली जितने बच्चे होते हैं सबको अस्सी हजार रुपए मिलते हैं हर साल। तो समझ पा रहे हो, बेसिकली सरकार आपको पैसे देती है पढ़ने के लिए। iiser ऐसी जगह है। और दूसरा, यहाँ पे रिसर्च इंफ्रास्ट्रक्चर, प्रोफेसर्स की क्वालिटी, आउट ऑफ इंडिया जाने का स्कोप, ये सब सुपर ग्रेट है, इंडिया में बेस्ट है, ठीक है। यहां तक की बात समझ गए। तो अब एडमिशन इन iiser, iiser में एडमिशन होगा कैसे, इतने प्रीमियर इंस्टीट्यूट में कैसे जा सकते हैं? तो जाने के तीन तरीके होते हैं। तीन तरीके में से पहला तरीका क्या होता है, JEE एडवांस। तो भैया अगर आपका JEE निकल गया है मेंस, तो मेंस के बाद आप एडवांस दीजिए, और एडवांस में निकलने के बाद एक सर्टेन कट ऑफ को आपको क्लियर करना होगा। उस कट ऑफ को अगर आप क्लियर कर लेते हैं एडवांस में तो आप iiser में जा सकते हैं, ठीक है।
ये सबसे पहला तरीका है, सबसे कॉमन तरीका है, क्योंकि यहाँ पे जेई के थ्रू जाया जाता है, ये सबको पता है। लेकिन मुद्दा यही है कि यहाँ पे जेडब्ल्यू एडवांस सबका निकलता नहीं है। बहुत सारे बच्चे बेचारे मेंस में रह जाते हैं और मेंस निकल भी गया, एडवांस में गए भी, तो एडवांस में इतना अच्छा परफॉर्मेंस नहीं हो पाता, ठीक। फिर दूसरा तरीका है केवीपीवाई, जो कि हमेशा से चलता आ रहा था, लेकिन अब केवीपीवाई हो गया है कैंसिल, क्योंकि अब केवीपीवाई को रद्द कर दिया गया, अब सरकार इस एग्जामिनेशन को लेती ही नहीं है, ठीक बात। चलिए, तो ये भी खत्म हो गया। अब केवीपीवाई भी खत्म और जेडब्ल्यू एडवांस कठिन है, तो सबसे अच्छा ऑप्शन अभी के टाइम पे जो बचता है वो है आईएटी। तो आईएटी जो एग्जामिनेशन है वो बेस्ट अपॉर्चुनिटी बनता है बच्चों के लिए। अब आईएटी फॉर अदर इंस्टीट्यूट और कहां कहां आप जा सकते हैं आईएटी की मदद से, तो आप देखिए बीएस का जो डिग्री है, आप बीएस की डिग्री बायोलॉजी में, केमिस्ट्री में, अर्थ एनवायरमेंटल साइंस में, materials and mathematics, material science में, मैथमेटिक्स में और फिजिक्स में, इतने सारे जगहों पे आप बीएस की डिग्री ले सकते हैं, बीएसएमएस ड्यूअल डिग्री। उसके बाद ये सारी डिग्रीज आप IISc बैंगलोर से भी ले सकते हैं, क्योंकि आप IISc बैंगलोर से में भी एलिजिबल है through this IAT examination. Clear? आगे बढ़ते हैं। अच्छी बात यह है कि अभी बहुत रिसेंटली आईआईटी मद्रास ने भी आईएटी एग्जामिनेशन को एक्सेप्ट करना शुरू कर दिया है for their one of the program, जो BS in medical sciences and engineering, ये वाला प्रोग्राम है। तो BS in medical sciences and engineering ये आईआईटी मद्रास का बड़ा रिसेंट सा निकाला हुआ प्रोग्राम है और काफी अच्छा प्रोग्राम है, क्योंकि इसमें बच्चे जा रहे हैं और बहुत ही बडिंग सा फील्ड है। बडिंग सा फील्ड जैसे तुम सबको पता होगा यार कि अभी हेल्थ केयर का जो पूरा इंफ्रास्ट्रक्चर है, खासकर कोविड के बाद में बहुत ज्यादा शेकी हो गया था और सरकार को समझ में आया कि भैया अगर ऐसी परिस्थिति कभी भी आगे आके आ सकती है तो हमें अपने हेल्थ केयर इंफ्रास्ट्रक्चर को अच्छा करना है। तो हेल्थ केयर पे बहुत सारे लोग, सिर्फ सरकार नहीं, प्राइवेट बॉडीज, फिलैंथ्रोपिक बॉडीज, सरकार, सारे लोग बहुत ध्यान देना शुरू कर दिए और ये उसी का नतीजा है आईआईटी मद्रास के द्वारा निकाला गया यह कोर्स कि भैया अब जरूरत है। देखो इंजीनियर्स हर जगह हैं और सारे लोग जानते और मानते हैं अच्छे से कि भाई इंजीनियर्स की क्वालिटी, इंजीनियर्स का जो बुद्धि होता है वो इतना तेज तीव्र होता है कि कुछ भी कर सकते हैं। तो आईआईटी मद्रास ने इंजीनियर्स को बोला भैया मेडिकल में भी लगो, क्यों सिर्फ डॉक्टर डॉक्टर ही मेडिकल में रह सकता है, इंजीनियर्स काहे नहीं घुस सकता। तो अब आ गया, ठीक है, तो इन्होंने ये बेहतरीन वाली डिग्री निकाली है। तो अब आपको बता दें कि आप कहां कहां से जा सकते हैं। आप IISc बैंगलोर जा सकते हैं इसकी मदद से, आईआईटी मद्रास जा सकते हैं इसकी मदद से। उसके बाद आप iiser वहां तो जा ही, वहां तो जा ही सकते हैं, उसी के लिए तो ये कोर्स है। तो आप ये तीन जगहों पे इस आईआईटी एग्जामिनेशन के मार्क्स का यूज कर सकते हैं। करना कैसे है, दो स्टेप है। पहला स्टेप ये है कि आपको iiser की वेबसाइट पे अप्लाई करना पड़ेगा आईएटी एग्जामिनेशन के लिए, ठीक है। दूसरा, और ये इसका वेबसाइट का एडमिशन का जो लिंक है वो ये है, IISER admission dot N I नहीं डॉट इन है बस, W W W dot IISER admission dot in.
उसके बाद दूसरे स्टेप में fill the form application portal of IISc and और आईआईटीएम, ये आपको अलग से भरना होगा। अगर आपको चाहते हैं कि आप आईएटी की मदद से, इस एग्जामिनेशन की मदद से ही IISc और आईआईटी मद्रास में भी कंसिडर किए जाएं, तो आपको इन दोनों का फॉर्म अलग से भरना होगा, ठीक है, उसको भर दीजिएगा। आगे बढ़ते हैं, बेसिक डिटेल्स क्या है। तो भैया iiser इसको कंडक्ट कराता है, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट है, इंग्लिश हिंदी दोनों में होता है, एमसीक्यू होता है, तीन घंटे का पेपर होता है, प्लस फोर मिलते हैं सही आंसर के लिए, माइनस वन मिलता है गलत आंसर के लिए, और जीरो नंबर मिलते हैं अनअटेम्प्टेड, ठीक है, ये तो कॉमन सेंस है। अब एग्जाम का पैटर्न देख लेते हैं। तो मैथमेटिक्स सब्जेक्ट पंद्रह सवाल, फिजिक्स में पंद्रह, केमिस्ट्री पंद्रह, बायोलॉजी पंद्रह, कुल मिला के साठ सवाल। हर सवाल चार नंबर का, तो पंद्रह चौके साठ, पंद्रह चौके साठ, साठ और साठ, कुल मिला के दो सौ चालीस नंबर का पेपर होता है। अब ध्यान से समझिएगा, दो सौ चालीस नंबर का पेपर हो गया। अब इस दो सौ चालीस नंबर में मुद्दा क्या है, इसको मैं ध्यान से आपको बता रहा हूं, आप इसको थोड़ा सा मतलब अंडरलाइन कीजिएगा। Not every candidate appearing in IAT will be awarded rank. मतलब यहां पे जो सारा खेल होता है वो रैंक का खेल है, मार्क्स का खेल नहीं है। लेकिन ये रैंक बनता कैसे? ये रैंक अनडाउटेडली मार्क्स के हिसाब से ही बनता है, क्योंकि मार्क्स जो आएगा उसी के बेसिस पे रैंक बनेगा, ठीक। अब बोल ये रहा है कि रैंक दिया जाएगा लेकिन सबको नहीं देंगे, एक सर्टेन कट ऑफ होगा, उस कट ऑफ के ऊपर जो जो बच्चा नंबर लेकर आएगा उनको रैंक दिया जाएगा, और फिर रैंक के हिसाब से आपका एडमिशन चलेगा। तो एडमिशन जो होगा वो रैंक के हिसाब से होगा, समझ पाए क्या? तो रैंक बनेगा मार्क्स से, और एक सर्टेन मार्क्स से ऊपर जाओगे तभी रैंक बनेगा, और रैंक के बेसिस पे बनेगा आपका एडमिशन। क्लियर बात? आगे बढ़ते हैं। अब ध्यान से देखिए, देखो यार ये है closing rank, different different IISERs जो हैं उन सब का क्लोजिंग रैंक है। तो iiser Berhampur, Bhopal, Calcutta, Mohali, Pune, Tirupati, Thiruvananthapuram, Bhopal, engineering science और भोपाल में इकोनॉमिक साइंस, ये दोनों हैं, इन्हीं दोनों में आपको बीएस डिग्री मिलती है। तो ये आखिरी वाले जो है ना, ये बीएस डिग्री का कट ऑफ है। अब नंबर कितने जनरल के लिए देखो, three five six seven all India rank इतना चाहिए। अब जितना भी नंबर पे मिले, आ, और ओबीसी के लिए यहीं पे ये सोलह सौ चौंतीस में हो जाएगा, जितने में भी मिले, बट तुमको ये जानना है कि जितने बच्चे देते हैं उनमें तुमको टॉप थ्री थाउजेंड स्टूडेंट में आना है, जो कि आना मुमकिन है। क्यों? दो कारणों से। पहला, आईएटी एग्जामिनेशन के बारे में बहुत कम लोग जानते हैं। दूसरा, जानते भी हैं तो बहुत सारे बच्चे तो इसलिए नहीं भरते हैं कि यार इतना सारा एग्जाम देगा कौन। और तीसरा, बहुत सारे मेजॉरिटी, ये सबसे बड़ा कारण है, मेजॉरिटी बच्चा इंजीनियरिंग बीटेक या बीई करना चाहता है। रिसर्च में जाना सबके बस का नहीं होता है। इनफैक्ट बहुत सारे लोग तो समझ ही नहीं पाते रिसर्च से होगा क्या आगे चल के, and hence they leave research, और वो चाहते हैं कि मेरे को इंजीनियरिंग करा दो, क्योंकि यहां से आपको इंजीनियरिंग मतलब यहां से आपको डिग्री लेने के बाद आपको डिग्री मिलेगी बीएससी की, बैचलर ऑफ साइंस की डिग्री दी जाएगी, जो भी आप सब्जेक्ट में करेंगे। तो ये चीज बहुत लोग नहीं समझ पाते, क्योंकि भाई इसमें जाहिर सी बात है थोड़ा वक्त लगेगा पैसा कमाने में, इंजीनियर तो तुरंत डे वन से पैसा कमा देगा, तो इसलिए बच्चा ये सब सोच के छोड़ता है, बोलता है अरे यार हटाओ छोड़ो, हमको तो डे वन से पैसा कमाना है, समझ रहे हो। तो ये बात का ध्यान दीजिएगा। एप्लीकेशन फीस की बात करें तो S C S T P W D के लिए एक हज़ार रुपये और ओबीसी और जनरल वाले बच्चों के लिए दो हज़ार रुपये का।
एलिजिबिलिटी क्या है? कोई भी बच्चा जो या तो फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स लिया हो या फिजिक्स केमिस्ट्री बायो लिया हो या फिर पीसीएमबी लिया हो, ये चार, ये तीनों स्ट्रीम वाले बच्चे इसमें एलिजिबल हैं, ठीक है, इस बात का ध्यान दीजिएगा। आ, उसके बाद कैंडिडेट का जो प्लस टू में बारहवीं में जो नंबर आने चाहिए वो साठ प्रतिशत है। किसके लिए? ये जनरल वालों के लिए, ओबीसी वालों के लिए और ओबीसी एनसीएल वालों के लिए। सिर्फ एससी एसटी को पांच परसेंट की रियायत दी गई है, उनके लिए पचपन परसेंट मार्क्स किया गया है, ध्यान रखिएगा। और आगे बढ़ते हैं, अब क्या सीट्स हैं, तो हर iiser में ऑलमोस्ट ढाई सौ के करीब की सीट है। इतने सीट्स आपको मोटा मोटी हर जगह मिल जाएंगे। तिरुवनंतपुरम में तीन सौ बीस है और तिरुपति में दो सौ है और बहरामपुर में एक सौ सत्तर। तो मोटा मोटी उसी के आसपास मान लीजिए कि दो सौ ढाई सौ के आसपास सब जगह सीटें मिल जाएंगी। उसके बाद बात करते हैं IIT मद्रास और IISc बैंगलोर में कितनी सीटें हैं, क्योंकि ये थोड़े प्रीमियम जगह हैं। तो IISc, IIT मद्रास में सिर्फ थर्टी सीट्स डाली गई है, क्योंकि ये बहुत ही रिसेंट सा लाया गया, लॉन्च किया गया प्रोग्राम है, तो सिर्फ थर्टी सीट्स हैं। लेकिन IISc बैंगलोर में वन थर्टी सेवन सीट्स हैं, ये अच्छा खासा नंबर है। वैसे आपको बता दूं, अगर आप IAT एग्जामिनेशन क्लियर कर लेते हो और वहां से IISc बैंगलोर जाते हो तो बहुत आसानी से पहुंच जाओगे। यही IISc बैंगलोर अगर आपको जाना हो जेईई एडवांस से, तो आपको बता दूं टॉप टू हंड्रेड के अंदर रैंक आना होता है, टॉप टू हंड्रेड के अंदर रैंक आना होता है जेईई एडवांस में, मेंस में नहीं बात कर रहा हूं, ये जेईई एडवांस में अगर इतना रैंक आता है ना बेटा, तब जाके तुम IISc बैंगलोर जा पाओगे। और वो चीज आई आई, वो चीज IAT के थ्रू वन थर्टी सेवन सीट्स है, कुछ नहीं तो वन थर्टी सेवन IAT में आ जाओ ना, वो मच ईजियर होगा compare to JEE advance, much much easier. समझ पा रहे हो? तो इसीलिए ये एग्जामिनेशन अपने आप में एक बहुत ही बढ़िया बढ़िया सा चीज बन जाती है। और आगे बढ़ते हैं, अब क्या क्या कोर्सेज मिलते हैं, तो जैसे iiser bhopal है, तो iiser pune है, तो इन सब जगहों पे देखो जो भी मिलेगा वो बी एस एम एस ही मिलेगा, बिकॉज ये ड्यूअल डिग्री है ही, उसी के लिए हिसाब से इसका नाम भी ड्यूअल डिग्री का ही पड़ा है। तो जो जो मिलेगा बस वो प्योर साइंसेज में मिलेगा। जैसे देखो biological science, earth and environmental science, physics, economic science, फिर उसके बाद तुम्हारा chemistry, mathematics, electrical engineering, computer science, chemical engineering. तो अच्छी बात यह है कि भैया इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग, कंप्यूटर साइंस और ये सारे इंजीनियरिंग वाले पार्ट भी यहाँ पे हैं। ठीक उसी प्रकार से पुणे में चले जाओ तो यहाँ पे डेटा साइंस में इन्होंने कोर्स दिया है, तो डेटा साइंस मिल गया, क्लाइमेट साइंस, मैथमेटिक्स, फिजिक्स। उसके बाद नीचे आ जाओ iiser mohali में, तो यहाँ पे मैथमेटिकल मैथमेटिकल साइंस में मिला है, फिजिकल साइंस में मिला है, इन सब में बी एस एम एस मिलेगा। कलकत्ता में आ जाइए तो biology, chemical, geological, mathematical, physical sciences. फिर नीचे आ जाइए बी एस एम एस तिरुवनंतपुरम में, यहाँ पे भी सारे प्योर साइंसेज वाले कोर्सेज हैं, बायोलॉजिकल साइंस, फिजिकल तिरुपति में भी वही सारे हैं। उसके बाद नीचे आ जाओ, इन सब में भी प्योर साइंस में बस एक केमिकल साइंस अलग से डाला गया है। तो सारे प्योर साइंसेज में ही मोटा मोटी पढ़ाते हैं, कंप्यूटर साइंस सिर्फ एक भोपाल में है। क्लियर? आगे बढ़ते हैं, अब iiser bhopal की फीस जान लेते हैं। तो फीस देखिए, iiser bhopal की फीस पाँच लाख पैंतालीस हज़ार है। कितने की? पाँच साल की फीस बता रहा हूँ बेटा, ये फाइव ईयर्स का प्रोग्राम होता है, because B S M S degree में क्या होता है, तीन साल बी एस के लिए लगते हैं, बैचलर ऑफ साइंस के लिए थ्री ईयर्स लगता है, और एम एस डिग्री के लिए आपका टू ईयर लगता है। तो तीन और दो हो गए पाँच साल। तो पाँच साल की आपकी पूरी डिग्री पाँच लाख पैंतालीस हज़ार में, मतलब मोटा मोटी आप मान सकते हैं one point one lakh per year.
लाख पर ईयर, ठीक है। उसी तरीके से iiser pune में चार लाख, सवा चार लाख, और ये मोटा मोटी है। तिरुवनंतपुरम का सबसे कम है यहाँ पे पैसा, दिख रहा होगा आपको। और उसके बाद तिरुपति, बाकी बाकी आईआईटी मद्रास का फिर बहुत ज़्यादा पैसा है, दस लाख रुपए लेते हैं पाँच साल की डिग्री के लिए, ठीक है। तो इस बात का थोड़ा सा ध्यान में लेके चलिएगा। तो भैया दो लाख रुपए, और खैर आईआईटी सारे महंगे होते भी हैं, तो ये महंगा है। और IISc बैंगलोर बहुत सस्ता है, thirty thousand rupees only for the first year, that's it. उसके आगे तो ऐसे ही बहुत सारे बच्चों को बहुत सारा स्कॉलरशिप भी मिल जाता है। क्लियर बात सारे समझ गए। चलिए जी, अब बात करते हैं सिलेबस का। तो ये मैं आपको दिखा दे रहा हूँ, स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। ये सिलेबस फॉर बायोलॉजी है। फिर आगे बढ़ते हैं, ये है सिलेबस फॉर केमिस्ट्री, जिसको भी प्रिपेयर करना हो स्क्रीनशॉट ले लेना। उसके बाद केमिस्ट्री का ये भी रहा पार्ट टू। फिर आ जाते हैं, बात करते हैं फिजिक्स का, थोड़ा छोटा छोटा लिखा हुआ है, जूम इन करके देख लेना। मूविंग फॉरवर्ड मैथमेटिक्स, मैं थोड़ा पीछे हट जाता हूँ। मैथमेटिक्स में क्या है, ये सारा का सारा पूरा का पूरा सिलेबस है, ठीक है। अब पेपर की एनालिसिस बता देता हूँ, साल 2023 में पेपर कैसा रहा है। तो देखो ओवरऑल डिफिकल्टी लेवल था वो मॉडरेट लेवल का था। मैथमेटिक्स इसमें डिफिकल्ट आया था, केमिस्ट्री पूछिएगा तो मॉडरेट, और फिजिक्स पूछिएगा तो मॉडरेट से लेकर डिफिकल्ट के बीच में आया था। क्लियर। टोटल पेपर की बात करें तो ईजी टू मॉडरेट लेवल था, मतलब इतना कठिन भी नहीं था कि ना बनाया जा सके। हाईएस्ट वेटेज मैथमेटिक्स में कुछ टॉपिक्स तो रिलेशन फंक्शन सेट से सबसे ज़्यादा सवाल पूछे गए थे। केमिस्ट्री में ऑर्गेनिक और इनऑर्गेनिक से सबसे ज़्यादा सवाल पूछे गए थे। फिजिक्स में ग्रेविटेशन, इलेक्ट्रो इलेक्ट्रिसिटी, इलेक्ट्रोस्टैटिक, इनसे सबसे ज़्यादा सवाल थे। बायोलॉजी में मॉलिक्यूलर बायोलॉजी, सेल बायोलॉजी और बायोटेक्नोलॉजी। क्लियर बात समझ में आ गया। चलिए जी, अब साल 2023 के डेटा को दिखा रहा हूँ, डेट्स, क्योंकि ये डेट्स आप ध्यान में रखिएगा, इन्हीं डेट्स के हिसाब से आप 2024 में इनके फॉर्म्स को भरिएगा। तो 15 अप्रैल से 25 मई के बीच में इनका डेट्स निकला था, मतलब मोटा मोटी एक महीने से 10 दिन ज़्यादा। तो अप्रैल में आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं इसका डेट अनाउंस होगा। 28 मई तक करेक्शन था, उसके बाद एग्जामिनेशन 17 जून को था। काफ़ी दिन मिल जाएंगे आपको आराम से प्रिपेयर करने के लिए। रिजल्ट 3 जुलाई को, और अच्छी बात है 12 जुलाई तक जल्दी जल्दी इन्होंने सारा एडमिशन प्रोसेस कंप्लीट कर लिया कि भैया आना है तो आ जाओ, नहीं तो राम राम। समझ पाए? तो hence that is all the entire information about IAT examination. और इसीलिए मैं बार बार फिर से कह रहा हूं, चैनल पे सब्सक्राइब रहिएगा। ऐसे सारे इंफॉर्मेशन और ऐसे और भी बहुत सारे एग्जामिनेशन के बारे में मैं आपको समय दर समय बताता रहूंगा। अब बहुत सारे बच्चे यहाँ पे पूछ रहे हैं सर जॉब का क्या प्रोस्पेक्ट है। देखो इनका अपना प्लेसमेंट कंपनी है, बट ये बहुत ज़्यादा एक्टिव नहीं है। क्यों? क्योंकि ढाई सौ में से मुश्किल से दो चार ऐसे बच्चे होते हैं जो जॉब के लिए अप्लाई करते हैं, सिर्फ दो चार, मैं ऐसा भी नहीं बोल रहा हूँ टेन परसेंट, दो चार ऐसे बच्चे होते हैं ढाई सौ में से के बैच में से जो जॉब के लिए अप्लाई करते हैं। बचे हुए दो सौ पैंतालीस, दो सौ पचास बच्चे हायर स्टडीज के लिए परस्यू करते हैं और वो आउट ऑफ इंडिया जाके हायर स्टडीज कर लेते हैं। अच्छी बात यह है कि यहाँ पे ट्रैक रिकॉर्ड ऐसा रहा है iiser का, IISc का, कि यहाँ से बच्चे जब बाहर के लिए अप्लाई करते हैं ना तो उनका एप्लीकेशन तुरंत एक्सेप्ट हो जाता है और मोस्ट ऑफ द केसेस में उनको बहुत सारा स्कॉलरशिप भी मिलता है। तो हेंस बाहर सस्ते में वो बच्चे पढ़ लेते हैं एंड हेंस वो सारे बच्चे बाहर जाते हैं, हायर स्टडीज कर लेते हैं और उसके बाद तो भैया नौकरी और लाइफ दोनों ही सेट है। ठीक है, तो यहाँ से बच्चा जनरली जॉब लगाने की कोशिश नहीं करता, दैट इज द रियलिटी. और इसीलिए जॉब के लिए यहाँ पे इन जगहों पे बच्चा ना पेरेंट्स ना टीचर कोई भी इसके टेंशन में रहता है। ठीक है, तो that was all ladies and gentleman. I hope ये सारा इन्फॉर्मेशन आपके पल्ले पड़ा होगा और आपके लिए यूजफुल होगा। कुछ और चीज़ की आवश्यकता हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में बेझिझक होकर लिखिए। मैं कल के कमेंट बॉक्स को भी पढ़ रहा था तो आपके कमेंट्स में पढ़ता रहता हूँ। कुछ ही किसी भी चीज़ की जरूरत हो तो बेझिझक होकर लिख दीजिएगा। I will have those sessions. ठीक है, that was all for this session. मिलते हैं अगले वीडियो में। चैनल पे सब्सक्राइब रहिएगा और किसी भी चीज़ की जरूरत पड़े लिख दीजिएगा। Bye bye.